जो राहुल कहते हैं कि ये अमीरों के दोस्त हैं, तो ये तो साफ साफ दिख रहा है, उनके ही अपने स्टेटमेंट से दिख रहा है।
हम्म।
आरोप वो राहुल पे लगा रहे हैं, लेकिन आरोप उनके ऊपर खुद जा रहा है। किसी भी मैं राजनीतिक पार्टी की बात कहूँ, अगर वो ये कहता है कि हम रोजगार, सरकारी नौकरी, वो भी रोजगार नहीं, रोजगार भ्रामक शब्द है, पकौड़ी तलना भी रोजगार है, सरकारी नौकरी, उत्पादन की नौकरी, अगर सरकार कहती कि हमारा कर्तव्य नहीं है तो वो सरकार निकम्मी है और उस सरकार को हमें बिल्कुल वोट नहीं देना चाहिए।
मोदी जी कह रहे हैं आजकल कि अगर इंडिया गठबंधन जीती, शहजादे जीते, तो फिर एक बार देश खतरे में आ जाएगा, देश सुरक्षित हाथों से उनके हाथ में चला जाएगा जिन्होंने बाबरी का ताला खोला था।
आ, ये बात ही विरोधाभासी है।
जी।
देश खतरे में तो इनके हाथों में है। पिछले दस सालों से इन्होंने जिस तरह से जो भी लोकतंत्र के स्तंभ हैं उनको अपने तरह से मैनिपुलेट करके और अपनी शक्ति बढ़ाने में जो प्रयोग ये कर रहे हैं, वो आज तक के भारत के लोकतंत्र के इतिहास में न पढ़ा मैंने, मतलब एक इमरजेंसी जैसी चीज़ हम लोग पढ़ते सुनते हैं, लेकिन मुझे लगता है कि उसमें इंदिरा गांधी ने इमरजेंसी लागू करने के बाद स्वीकार किया कि ये मेरी गलती है और उसको उनका परिवार भी आगे चल के स्वीकार करता रहता है।
हम्म।
लेकिन मोदी जी कोई बात स्वीकार ही नहीं करते हैं कि दस करोड़ का उन्होंने कहा था कि हम पाँच साल में रोज़गार देंगे, तो वो उसको स्वीकार नहीं करते कि मैंने नहीं दिया। वो उसको फिर सरकारी नौकरी और रोज़गार में उलझा देते हैं कि लोगों को इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ रहा है तो रोज़गार मिल रहा है। एक बात वो कहते हैं कि मैंने अर्थव्यवस्था अपनी देश की सुदृढ़ की है और उसको ले जा रहे हैं।
हम्म, 5 ट्रिलियन इकोनॉमी की तरफ ले जा रहे हैं,
एक बात और बहुत अच्छी की सही बात उन्होंने कहा कि मिलियनियर्स ट्रिलियनियर्स की तो संख्या बढ़ी है, लेकिन खुद ही वो अपने मंच पे कहते हैं कि पाँच साल तक 80 करोड़ जनता को हम मुफ्त का ration देंगे।
ration देंगे,
तो जीवन स्तर सामान्य आदमी का तो सुधर नहीं रहा है।
हम्म,
और जो राहुल कहते हैं कि ये अमीरों के दोस्त हैं, तो ये तो साफ साफ दिख रहा है, उनके ही अपने स्टेटमेंट से दिख रहा है। आरोप वो राहुल पे लगा रहे हैं, लेकिन आरोप उनके ऊपर खुद जा रहा है।
मतलब आप बहुत क्लियर ये कर रहे हैं कि एक तरफ हमारे देश में अरबपति बढ़ रहे हैं और दूसरी तरफ गरीब बढ़ रहा है।
हाँ, गरीब
5 किलो अनाज है और दूसरी तरफ 5 ट्रिलियन इकोनॉमी है।
बिल्कुल सही कहा आपने। और इस बात को चूंकि क्या होता है कि जो जनपक्ष धरता है उसके जो और बाकी तीन स्तंभ हैं वो तीनों भी मोदी के नियंत्रण में हैं।
हम्म, हम्म,
एक तानाशाह जिस तरह से, एक बड़ी सुंदर बात है कि रशिया भी एक लोकतंत्र है, वहाँ भी चुनाव होता है, लेकिन उनके जितने भी नेता अपोजिट में कंटेस्ट करते हैं उनको किसी न किसी आरोप में जेल डाल दिया जाता है।
हम्म,
वो प्रत्यक्ष दिखने लगा है मोदी जी के समय में।
जी,
तो ये जो सत्य पहुंचाने का काम है मेन स्ट्रीम मीडिया का, वो काम तो वो भूल चुकी है पूरी तरह से, और जिसको लोग कहते हैं चरण चुंबक का काम करने लगी हैं, तो वो सुबह उठ के अपना पालिश शुरू कर देती हैं और रात तक करती रहती हैं, तो सत्य तो लोगों तक पहुंच नहीं पा रहा है।
हम्म। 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 तो आपको लगता है कि ये वही वजह है चरण चुंबक प्रवृत्ति कि दो दिन पहले एक सर्वे आता है कि मुसलमान बढ़ गए हैं और सारे बड़े मसले जो चुनाव में शिक्षा, रोजगार, इन सब के थे, हाशिए पर डाल के ये सवाल उठ खड़ा हुआ।
आप हेडलाइन ठीक कहा आपने, बड़ा अच्छा सवाल पूछा। हेडलाइन तो ये है, लेकिन भीतर की खबर देखिए तो भीतर उसमें रखा है कि वो विश्व में बढ़े हैं, वो भारत में नहीं बढ़े हैं।
हम्म। हम्म। क्या खेल है?
क्या खेल है कि हेडलाइन ऐसी दे दो कि लोगों को लगे कि ये भारत में बढ़ गए, भारत में नहीं, वो वैश विश्व का सर्वे है और वैश्विक स्तर पे उनकी भागीदारी बढ़ी है। तो विश्व में मुसलमानों की संख्या पहले से ही ज़्यादा है, हिंदुओं की संख्या तो केवल कुछ देशों में ही है, है ना।
हम्म। हाँ, ठीक है।
तो ये तो कहने का मतलब आप बिल्कुल जी।
तो ये अर्ध सत्य परोस कर एक नया सत्य क्रिएट कर, क्या इस पर चुनाव आखिरी जो तीन दौर हैं उस पर लड़े जाने की कोशिश है?
जी। ये पुरानी कहावतें हैं कि झूठ को सौ बार बोल दो तो सच हो जाता है।
हम्म।
तो यहाँ तो झूठ को बोल करके और झूठ का डिफेंस भी हो रहा है, है ना।
हम्म।
उन्होंने झूठ बोला, मीडिया ने झूठ को प्रचारित किया और इनके भक्तों ने उसको लॉजिकली स्थापित किया।
हम्म। डिफेंस। हम्म।
तो जब झूठ पर झूठ बोला जाएगा तो आम जनता को तो एकदम रोटी में फंसा दिया है, है ना।
हम्म।
उनको तो संघर्ष, उनको तो ये लगता है कि कमी मेरी है, रोजगार मुझे नहीं मिल रहा, सरकारी नौकरी नहीं, मेरी तैयारी में कोई कमी रह गई, परीक्षा में ठीक से नहीं दे पा रहा हूँ, मेरे अंदर कोई कमी, व्यवस्था पे तो नज़र ही नहीं जा रही है। इसीलिए उसके पास समय ही नहीं है कि ये आकलन कर पाए कि सही क्या है, गलत क्या है।
अच्छा, इस बात को मैं इसलिए भी रिलेट कर पा रहा हूँ आपके, क्योंकि मैंने बहुत जगह बातचीत की, कई युवाओं ने कहा मैं बीएससी पास हूँ, आगरा में मुझे याद है पुल के नीचे वो रस पेरता है गन्ने का। एक लड़का कहा एमएससी पास हूँ, एमएससी एजी हूँ कल लखीमपुर खीरी में, वो वहाँ ठेला चलाता है। तो जो कमेंट करने वाले लोग हैं वो कहते हैं इसका चेहरा कहाँ लगता है कि बीएससी किया है।
जी।
क्या यही वो मानसिकता है जिसमें भर दिया गया है कि इस लायक कहाँ है?
आज जो संस्थान उसको बीएससी की डिग्री दे रही है वो तो सरकार के ही अधीन है।
हम्म, हाँ, ठीक बात।
जो सरकार एमएससी की डिग्री दे रही है, तुम उसको क्यों पांचवी पास होने दिए अगर उसके चेहरे से नहीं लग रहा है तो, है ना।
हम्म, हाँ, हाँ, <laughs> ठीक बात।
और चेहरे से किसी का ज्ञान, चेहरे से किसी का, हाँ, वो जिस सनातन परंपरा की बात करके आज बरगला रहे हैं हम लोगों को, उस सनातन पर, परंपरा में सबसे ज्ञानी अष्टवक्राचार्य हुए, तो उनका चेहरा कैसा दिखता था?
चेहरे से कैसे लगेगा, मैं यही पूछ रहा था। हाँ जी, जी, बिल्कुल।
उनका चेहरा, चेहरे से आप कैसे अंदाज लगा रहे हैं कि किसी के अंदर ज्ञान नहीं है?
हम्म,
नैसर्गिक ज्ञान अलग है, उसने सर्टिफिकेट भी लिया है, उसके पास जरूर जो है नैसर्गिक ज्ञान भी होगा, जो प्रकृति प्रदत्त जन्म के बाद आदमी सीखता ही जाता है, इस प्रकृति से सीखता जाता है, भले उसे कोई डिग्री मिले ना मिले, लेकिन उसके साथ तो कॉम्प्लीमेंट है कि वो डिग्री भी लिया हुआ है बीएससी और एमएससी का।
हम्म, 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 ठीक बात।
उसके बाद तो सरकार की जवाबदेही और बढ़ जाती है कि उसको कहीं ना कहीं अपने अपने इंफ्रास्ट्रक्चर में इंगेज करे।
हाँ, लेकिन लोग, जो जनता का एक हिस्सा कह रहा है कि सरकार कैसे सबको रोजगार देगी, और लोग उन्हीं लोगों पर सवाल उठा दे रहे हैं आजकल जो लोग रोजगार की मांग कर रहे हैं।
जिसको राष्ट्र की समझ नहीं है, जिसको राष्ट्र की संपत्ति की समझ नहीं है, वो बात तो ऐसे ही करेगा।
जी।
उसको एक बड़ी सुंदर बात है, कई जगह से मैं सुनता हूँ कि व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी चल रही है, फेसबुक यूनिवर्सिटी चल रही है, और इसको चला कौन रहा है कि तीस-तीस लाख ग्रुप बने हुए हैं इनके, इनके संगठनों के, और उनमें ये तय होता है कि आज सुबह इसको, इस झूठ को डाल देना है।
हम्म। हम्म। हम्म।
वो 30 लाख ग्रुप में सर्कुलेट होता है और उस ग्रुप का आदमी अपने ग्रुप में सर्कुलेट करता है। तो ये जो व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी से फैला हुआ ज्ञान है, इससे तो इसी तरह की हम अपेक्षा करेंगे।
ये मतलब व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी रियल यूनिवर्सिटी पर भारी पड़ने लगे।
भारी पड़ रही है। और निश्चित तौर पे जिसको राष्ट्र की संपत्ति की समझ होगी और जिसको अपने यहाँ के मानव संसाधन दिखेंगे, वो हर व्यक्ति को उत्पादन में लगा सकता है। ये सिर्फ इच्छा शक्ति का अभाव है। किसी भी मैं राजनीतिक पार्टी की बात कहूँ, अगर वो ये कहता है कि हम रोजगार, सरकारी नौकरी, वो भी रोजगार नहीं, रोजगार भ्रामक शब्द है, पकौड़ी तलना भी रोजगार है, सरकारी नौकरी, उत्पादन की नौकरी, अगर सरकार कहती कि हमारा कर्तव्य नहीं है तो वो सरकार निकम्मी है और उस सरकार को हमें बिल्कुल वोट नहीं देना चाहिए। ये अगर हम अंतर नहीं कर पाएंगे कि ये हमारा शोषण कर रही है केवल धर्म के आधार पर, राष्ट्र के आधार पर, न तो उनको ठीक से धर्म मालूम है, न तो उनको ठीक से राष्ट्र मालूम है, क्योंकि धर्म को चलाने वाले लोगों को तो ये मान ही नहीं रहे हैं, शंकराचार्यों की बात तो ये मान ही नहीं रहे हैं, राष्ट्र की इनको समझ नहीं है, क्योंकि राष्ट्रीय आंदोलन हमारे देश में एक हुआ है, इसमें इनकी भागीदारी देख लीजिए जरा। ये कैसे इनसे हम राष्ट्र प्रेम की मतलब उम्मीद कर सकते हैं, जिन्होंने मुखबिरी का काम किया है, जिन्होंने माफी मांग मांग करके सजाएं अपनी कम कराई हैं। और राष्ट्रीय आंदोलन का कोई एक नाम इनमें से अगर आ जाता जिसको हम जानते कि नहीं ये 1947 तक इन्होंने बड़ा संघर्ष किया है, तो मैं मानता ये राष्ट्र को चलाने वाले लोग हैं। ये राष्ट्र को चलाने वाले लोग नहीं, ये राष्ट्र को शुरू से तोड़ने वाले लोग हैं। इन्हीं लोगों की वजह से राष्ट्र दो भागों में बटा है। ये आरोप दूसरों पे मढ़ते हैं, लेकिन असली कारण तो इन्हीं का है। Nation on the basis of religion, इसको सबसे पहले सावरकर ने लिखा।
इन्होंने आप सब जानते हैं कि Janjwar का खर्च आपके जनसहयोग की बदौलत चलता है। आप भी जनसहयोग में शामिल हों और आज़ाद और स्वतंत्र पत्रकारिता को बनाए रखने के हमारे इस महाअभियान में शामिल हों। हमें इंतजार रहेगा आपके सहयोग का, क्योंकि आपका सहयोग ही हमारी मजबूती का सबसे ताकतवर रास्ता है। धन्यवाद साथियों। Janjwar जनता की मीडिया।